वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का study for civil services में। आज हम बात करेंगे मौर्योत्तर काल में आंध्र सातवाहन वंश की। सातवाहन वंश थोड़ा इंपॉर्टेंट है तो थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। अगर हम आंध्र सातवाहन वंश के समय की बात करें तो इसका समय है 30 BC से लेकर के 250 AD तक, यानी 30 ईसा पूर्व से लेकर के 250 ईस्वी तक इनका समय है आंध्र सातवाहनों का। राजधानी की अगर हम बात करें, इनकी राजधानी क्या है तो ध्यान रखना राजधानी है इनकी प्रतिष्ठान, महत्वपूर्ण है इसलिए आपको यहाँ बता रहा हूँ, ठीक है। राजधानी है इनकी प्रतिष्ठान जो कि पड़ती है महाराष्ट्र में। और आंध्र सातवाहन वंश का संस्थापक कौन है तो ध्यान रखना इसका संस्थापक है सिमुक, ठीक है ना, सिमुक इसका संस्थापक है। सिमुक ने क्या किया, सिमुक ने कंडव वंश के अंतिम शासक जिसका नाम था सुशर्मन, उसकी हत्या करके इस वंश की स्थापना करी। हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि कंडव वंश के संस्थापक देवभूति कंडव वंश के संस्थापक वासुदेव ने शुंग वंश के अंतिम शासक देवभूति की हत्या कर दी और नए वंश की नींव डाली। इसी कंडव वंश का अंतिम शासक था सुशर्मन, जिसकी हत्या कर दी सिमुक ने और आंध्र सातवाहन वंश की नींव डाली। आई बात समझ में। इसमें देखिए इसका जो नाम है वो पुराणों में इसको कहा गया है आंध्र। पुराणों में नाम क्या मिलता है इसका, आंध्र। और अभिलेखों में इनको कहा गया है सातवाहन, इसीलिए इनका पूरा नाम क्या है, आंध्र सातवाहन। इसका जो पहला इंपॉर्टेंट शासक है साथियों उसका नाम है शातकर्णी। कौन सा शासक है इसका पहला इंपॉर्टेंट? शातकर्णी। शातकर्णी के समय की इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसने दो अश्वमेध यज्ञ करे हैं तथा एक राजसूय यज्ञ किया है, ध्यान रखना। दो अश्वमेध यज्ञ, एक राजसूय यज्ञ किया गया है शातकर्णी प्रथम के द्वारा। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है शातकर्णी प्रथम के बारे में वो है शातकर्णी प्रथम की पत्नी जिसका नाम है नागानिका। नागानिका का नाना घाट अभिलेख, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है भैया, नोट कर लेना इसको। तो नागानिका कौन है? शातकर्णी प्रथम की पत्नी है और इनका एक अभिलेख है जिसका नाम है नाना घाट अभिलेख। इस अभिलेख से जानकारी मिलती है कि नागानिका ने ब्राह्मणों तथा बौद्धों को भूमि दान दी, इसीलिए नागानिका का नाना घाट अभिलेख जो है वो भूमि दान का पहला अभिलेख है, ध्यान रखना। भूमिदान का सबसे पहला अभिलेख कौन सा है? नागानिका का नाना घाट अभिलेख, इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखना, ठीक है। अगला जो शासक इसमें हुआ है आंध्र सातवाहन वंश में वो है हाल। हाल के बारे में बस इतना ध्यान रखना कि हाल ने एक पुस्तक की रचना की है जिसका नाम है गाथा सप्तशती। गाथा सप्तशती, ठीक है, ये इसने बुक लिखी है और ये किस भाषा में लिखी है, तो इसने ये प्राकृत भाषा में लिखी है, बस। ठीक है, और कुछ याद नहीं रखना है। और अगर जानना चाहो तो इतना ध्यान रखना कि इसी के समय में संस्कृत व्याकरण के एक लेखक थे जिनका नाम था सर्ववर्मन, उन्होंने कातंत्र पुस्तक की रचना की है। कातंत्र पुस्तक की रचना किसने की है? सर्ववर्मन ने, ध्यान रखना। और इसमें जानने योग्य कुछ भी नहीं है। अगला जो शासक है साथियों वो है गौतमी पुत्र शातकर्णी, ध्यान रखना, गौतमी पुत्र शातकर्णी। यहां से जो आंध्र सातवाहन वंश के शासक हैं उन्होंने अपने नाम के साथ अपनी माँ का नाम जोड़ना शुरू कर दिया है। तो ये गौतमी पुत्र का मतलब है कि इसकी माता का नाम गौतमी था। ठीक है, इसकी इंपॉर्टेंट बात है ये कि इसकी उपाधि क्या है। इसकी उपाधि है साथियों एकमात्र ब्राह्मण या अद्वितीय ब्राह्मण, ध्यान रखना, एकमात्र या अद्वितीय ब्राह्मण साथियों इसकी उपाधि है। ठीक है, इसमें बस आपको इतना ही ध्यान रखना है बस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो इसमें शासक है उसको भी देख ही लो, लास्ट ही है, वो है साथियों यज्ञश्री शातकर्णी। जो अगला इसमें आंध्र सातवाहन वंश में जो शासक है वो है यज्ञश्री, श्री लिखना भूल गया मैं, यज्ञश्री शातकर्णी अगला शासक है। इसकी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसके जो सिक्के आए हैं उस पर जलयान अंकित है। जलयान मतलब जहाज, जहाज अंकित है इसके सिक्कों पर, जिससे हमें पता चलता है कि ये जल यात्रा और समुद्री व्यापार के प्रति इसके प्रेम का परिचायक है। ठीक है, तो ये हुए हमारे आंध्र सातवाहन वंश। आंध्र सातवाहन वंश के बाद जो अगला वंश गद्दी पर आया है साथियों वो है आभीर वंश। आभीर वंश, आभीर वंश में ज़्यादा कुछ नहीं है, आपको बस एक पॉइंट याद रखना है कि इस वंश का संस्थापक है ईश्वर सेन, ध्यान रखना, ईश्वर सेन इस वंश का संस्थापक है। और ईश्वर सेन जब गद्दी पर बैठा 248 और 249 ईस्वी में, ठीक है, 248 249 ईस्वी में जब ये गद्दी पर बैठा है तो इसने क्या किया, एक नया कैलेंडर जारी कर दिया जिसका नाम है कलचुरी चेदी संवत, ध्यान रखना। तो एक कैलेंडर इसने चलाया है जिसका नाम है कलचुरी चेदी संवत। ये संवत कब से आया है? जब से ईश्वर सेन गद्दी पर बैठे, या आभीर वंश के द्वारा कौन सा कैलेंडर चलाया गया, तो कलचुरी चेदी संवत चलाया गया 248 249 में। बाकी इसमें खास कुछ नहीं है, इसे आगे बढ़ते हैं। और लास्ट इसमें देख लो साथियों इक्ष्वाकु वंश। इक्ष्वाकु वंश, इक्ष्वाकु वंश में बस आपको एक पॉइंट याद रखना है जो मुझे याद है, पीसीएस शायद 2019 या 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है, वो है ये कि इक्ष्वाकु वंश के लोगों को पुराणों में क्या कहा गया है। ठीक है, ये पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन था। एक्चुअली में क्वेश्चन ये था कि किसको पुराणों में श्री पर्वतीय या आंध्र भरत कहा गया है, क्वेश्चन ये था, तो वो उसका जवाब यही है। सबसे पहले इसके संस्थापक देखेंगे। इसके संस्थापक हैं साथियों शांतमूल, शांतमूल। और पुराणों में इक्ष्वाकु वंश को क्या कहा गया है? पुराणों में साथियों इक्ष्वाकु वंश को कहा गया है श्री पर्वतीय, श्री पर्वतीय या फिर आंध्र भरतीय। ठीक है, ध्यान रखना क्या कहा गया है, आंध्र भरतीय। ये सब नाम है किसके? इक्ष्वाकु वंश के हैं। इसी के साथ हमारा मौर्योत्तर काल समाप्त होता है। पूरा का पूरा जितने भी इंपॉर्टेंट वंश थे सारे के सारे हमने पढ़ लिए। अभी भी कोई कमी रह गई हो तो कमेंट के माध्यम से बताइए साथियों। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।